तो गूद इडिनीं एरीवन, मैसेल फामन श्रवास्तों इंटेलिजन ट्रेडर आपके सामने लेके आ चुका हूँ एक शांदार सी मार्केट एनलेसिस वीडियो जिसमें मैं आपको पूरा वीकली बेसिस पे क्या अगले वीक में मार्केट कर सकता है प्लस इस वीक में मार्के के दिन में जो मार्केट उपन है उसके बारे में हम लोग डिसकेशन देने वाले हैं सबी लोगों का मोशनल के मैं जैसी राम सबी लोगों को चलते हैं जल्दी से अपने आज की अनलसिस को शुरू करते हुए दिखते हैं ठीक है कमेंट स्रिक्शन पुरा भर दीजेग एक हम पॉस्टिफटी के साथ तभी मजा आता हुआ दिखेगा इसको याद रखेगा तो सबसे पहले अगर आप देखने की कोशिश करोगे निफ्टी 50 को गाइस तो निफ्टी 50 में फ्राइडे के दिन में जो क्लोजिंग हुई गैप आप के साथ ओपनिंग हुआ बट मार्के उसके पिछले दिन आप अगर फाइडे को देखोंगे तो उस दिन भी मार्केट में सेल आफ आया प्र मार्केट साइडवेज होके थोड़ा से अपसीड में जाके निफ्टी में क्लोजिंग करा इसी के साथ अगर बैंक निफ्टी को आपको दिखाने का ट्राइग तो बैं निफ्टी आपका sideways to positive zone में closing करने की कोशिश कर रहा है इसको याद रखेगा अभी की टाइम पर global market में क्या scenario दिख रहा है इसको हम लोग एक बार चेक कर लेते हैं अगर आप global market के scenario को चेक करोगे तो आपको साफ सुतरा दिखेगा कि gift nifty अभी आपको negativity के साथ opening का दिखा रहा है मतलब कल के दिन मार्केट जो हो सकता है हम लोग का एक gap down type की opening खुल सकती है इसको याद रखेगा अगर हम लोग और चीज़ों को देखने की कोशिश करें जैसे की सिंपल सा US market के futures and everything को तो उससे हम लोगो clearance मिलता हूँ दिख जाएगा कि US market ने आपको कैसा performance किया सो Friday का performance आपको US market का तो याद था ही उसमें कोई दिक्कत की बात थी नहीं इसको भूलेगा नहीं उसके बाद market खुला ही नहीं हम लोग की market extra Sunday को खुली थी तो अब जो भी changes होंगे वो सुबह के टाइम पर कल सुबह के टाइम पर आपके futures and everything के changes के साब से आपकी Asian market के changes के भी दिखेगी इसको भूलेगा नहीं तो अभी के gift nifty से वाजदा influence भी नहीं होना है कल market में सुबह के टाइम पर जो दिखाएगा scenario उसके साब से market opening करने की कोशिश करेगा इसको याद रखेगा क्योंकि यह 20 जुन कोई closing के हिसाब से ही है इसको भूलेगा नहीं ओके अब च किएगा बाकि जिन्हों ने नहीं करा अभी तक अपना account opening and everything description वाले free of cost link से अपना जल्दी से आप धन में account open कर लिजेगा सबसे best नहीं तो allies blue angel one and सब में से आप किसी में भी करके हमाय साथ lifetime premium membership में जुड़ सकते हैं हमाय साथ जुड़ के एक दम शांदार तरीके से आगे 50 का projection को देखने का कोशिश करेंगे वन वीक के टाइम फ्रेम पर पहले तो आपको यहां पर देखेगा कि बहुत दिनों बाद काफी दिनों बाद आपको देखेगा एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ आठ नो दस ग्यारा बारा 12 weeks के लगबग 11-12 weeks के बाद मार्केट में एक strong radical instinct का formation हुआ उसके आगे उसके पीछे कोई भी बहुत जदा strong weekly instinct नहीं दिख रही थी और अगर आप bank nifty में भी देखोगे तो उसमें भी आपको देखेगा काफी सारे weeks के बाद एक strong radical instinct का formation हुआ है और इसमें सबसे बड़ा major heart था उस दिन का gap down आपको याद होगा जो न बहुत recovery भी हुई बट जो major contribution उसी के द्वारा आता हुआ दिखा था market में तो अभी market का weekly time frame पे अगर आप चीजों को देखने की कोशिश करोगे तो bank nifty में भी थोड़ा से negativity है और उसके साथ साथ अगर आप nifty में भी देखने की गोशिश करोगे तो nifty में एक pausing की बड़ी red and stick का weekly time frame पे होता हुआ दिख गया सेनारियो इसको याद रखेगा but bank nifty के weekly time frame पे मुझे एक चीज़ दिख रहे है कि volume का increment हुआ है मतलब ठीक ठाक है यहाँ पे capital market में short करने की कोशिश करा गया है और यह एक छोटा से जो पहले market का दो बार resistance level था वो अब एक mini support की तरह वही ह 46,000 का level एक work करता हुआ दिख सकता है इसको याद रखेगा अब चलते हम लोग जड़ा से देखने की कोशिश करते है one day time frame पे market का क्या scenario चल रहे है अगर मैं one day time frame पे देखने का try गरूँगा तो यह वाला gap down ने major market तो negativity के zone में bank nifty में लेते आया है बड़ यहाँ पे पिछले दो तीन दिन से market रुका हुआ है अभी major उसके बाद और fall नहीं दिया है तो हम लोगों को अगर ऐसे weekly time frame को continuation में और चाहिए गाईस तो हम लोगों को इतना याद रखे one day time frame के इसाब से 45,495 45,495 के नीचे one day time frame की एक major radical stick का closing चाहिए होगा अगर वो closing करेगा तो अभी mark करके रख लीजे 44,662 का level आपका directly आता हुआ दिख जाएगा इसको सभी लोग mark करेंगे फिर से mark करेंगे 44,000 45,495 के नीचे one day time frame की closing then आपका target एक open हो जाएगा swing के इसाब से 44,650-70 के आसपास का इसको भूलेगा ने इसको आप जरूर से mark कर लीजेगा ऐसे ही चीज अगर हम लो Saturday के दिन आपका थोड़ा से weakness के साथ market closing है बड़ अभी देखों के तो अभी ये previous support market का present है तो हम लोग को फिर से one day time frame पे कम से कम एक तरीके से कह सकते हो कि 21,495 निफ्टी का भी mark कर लीजे 21,495 के नीचे one day time frame पे अगर अच्छे से can stick closing करता है तो market एक बर के लिए drop कर सकते है आपके वापस से कौन कौन से level तक 21,410 और दूसरा आपका level 21,290 तक का इसको miss out ना करिएगा ये चीज है आपको information आपको weekly time frame के और daily time frame के basis से मिलते हुई दिख गई है guys अब इसके बाद next part आता हो दिखता है कि Y data आपका क्या show कर रहे है क्योंकि अब आपकी है monthly expiry so monthly expiry में आप nifty के देखो के Y data को अगर आप तो Saturday के दिन में because market finally नीचे के side में closing करता हो दिखा था तो call writers ही mainly positions को बना के रखे हुए थे और इधर भी देखो कि तो 21,500 पे ही थोड़े बहुत put writers present है वरना mainly आपके call writers ही present होते हुए दिख रहे हैं और इसी के साथ सथ अगर आप bank nifty को भी देखने के कोशिश करोगे तो bank nifty में तो क्योंकि एक आपका scenario market में वही था कि market negative side की जगह थोड़ा से supportive last में बना के close करा तो supportive बनाने की वएसे यहाँ पे जो strongly income sticks आई थी उसकी वज़े से यहाँ पे call writers से आपके भागते हुए दिखे थे और वहाँ पे थोड़ा बहु मतलब put writers अपनी position को add करते हुए कि अगर आप overall देखोगे तो overall में आपको दिखेगा साथसुत्रा कि put writers अपनी position को 46,000 पे बैठा के रखे and call writers 46,500, 47,000 मतलब दूर-दूर की level की call को short करके रखे क्यों क्यों दूर-दूर की call को short करके रखे हुए क्योंकि एक चीज और हुरी ह पिछले तीन दिन से अगर आप देखोगे banking sector का 1500 टाइम फिर्म का चाट को तो आपको दिखेगा कि पिछले तीन दिन से market ने एक consolidation को शो करा हुआ है, consolidation को कैसे शो करा है देखे, ये zone में ही market चलता हुआ दिख रहा है, ये consolidation का zone है, तो इसलिए लोग इधर की call option को short करे हुए और इधर की थोड़ा बहुत पूट option को भी shorter के एक consolidation को बना कर रखे हुए, ये ये पार समझ में आता हूँ दिख रहा होगा, इतनी अच्छी answers आपको पसंद आ रही है, तो 1000 likes का aim minimum है, कर देना, और उसके साथ साथ, प्यारे प्यारे, कम से कम 500 comments करने की कोशिश करना, 500 नही के दिन में, और उसके साथ सा, weekly and daily को तो हम लोग भी देख लिया है, तो सबसे पहले, बांग निफ्टी के levels को mark पली जगा, बांग निफ्टी में सबसे top level को आप mark कर सकते हैं, 46,889 से लेके 46,966, ये बड़ा zone है, बड़ ये important zone है, इसको याद रखीगा, क्योंकि यहाँ प अगर सच में market बहुत bullish हुआ, पूरा इस gap को fill करने का कोशिश करा, तो अगले दिन market breakout करके निकलने की कोशिश करेगा, तो ये एक important zone है, इसके बाद आपको next level को mark करना है, 46,572 से लेके 611 तक के zone को, ठीक है, फिर इसके बाद next zone को mark करना है, 46,193 से लेके 236, आप इसको copy pen मे लिख लिख लिया करें, फिर आप तुरण से trading view पर mark कर लिया करें, फिर इसके बाद next आपका level important zone होता हो, दिखेगा 45,888, अलब 888, इसके बाद 45,729, एक छोड़ा से important level है, इसके बाद most supportive level 45,500, 500 या 490 से लेके 530 कर सकते हो, ठीक है, उसके बाद तबुईस्ट 45,080 का level, उ उसके 10-20 points उपर, 10-20 points नीचे, bank nifty में mark कर लिजेगा, तो ये आपके सारे के सारे important banking sector के levels है, जैसे मैंने आपको बताया ही कि market में fall आया, काफी बड़ा gap down खुला market, इन सारे buyers को यहाँ पर trap कर दिया, तो सारे के सारे buyers पूरा खतम, उन्होंने positions को बेचा, market में और fall आया, फ market में sell off आया, फिर एक gap up खुला, फिर बेचा, फिर एक gap up खुला, support बना के उपर closing करा, so अब market का decision लेना है, कि market या तो इसको उपर के साइड तो थोड़ा बहुत retracement, because ये sellers कुछ-कुछ present होंगे, उनका stop losses hunting होगा, क्योंकि यहाँ पे भी sellers, यहाँ पे भी sellers होंगे, कुछ-क gap up खुलके इसको break करता है, तो थोड़ा बहुत retracement यहाँ तक आ सकता है, 46,572 और इसको भी break करा, तो max यहाँ तक आ सकता है, इसको याद रखेगा, यहाँ से तो एक पकी बात है, मतलब लगबग-लगबग 80-90% यहाँ से एक बार reversal market लेगा, ठीक है, इसको इसलिए मैं बार आप उस time भी miss कर दोगे, क्योंकि आप ध्यान नहीं दोगे अच्छी levels का, अच्छी positions का, तो इसको याद रखना है, अगर market gap up खुला, तो थोड़ा बहुत support लेके market अगर उपर के side जाने की कोशिश करता है, तो हलका full का long, क्योंकि अभी भी sellers के ही zone में market final present है, अगर market gap down हुआ दिखता है, तो आपको पहला छोटा breakdown को ध्यान दिना है, क्योंकि यह जो buyers यहां से market को suddenly उठाए हैं, यह panic कर जाएंगे, क्योंकि यहां पे बहुत छोटे छोटे buyers हैं, देखो कि यह buyers को, इस वाले sell-off में market ने निकाल दिया, यहां से जो buying आई थी, उसको भी market में बस अगर gap down खुल के इसको cross करता है, तो पहला target आपका 45,733 आ जाएगा, और इसको भी break करा, तो फिर से bottom level 45,486,96 यह सब आता हुआ दिख जाएगा, और अगर market इसको break कर दिया, तब वही one day time frame के साब से continuation में market चला जाएगा, 45,064 के levels place को miss out ना करिएगा, क्योंकि buyers अभी तक कर सिलफ आप जरूर लीजेगा, फिर यहां से एक बार हलका फलका profit booking आ सकती है, विकास पहले भी यहां से buyers ने उठाने का try कर रहा है, बट वो हलका फलका होगी, विकास तीन बार market ने try कर लिए, बट buyers भी panic कर जाएगा, और उसको अगर market ने इसको फिर 45,490 लेवल को त तो काफी बड़ा वाला breakdown आता हुँ दिखेगा, ठीक है, इसको miss out न करिएगा, अब चलते हैं इस निफ्टी के उपर, उससे पहले अगर आपको कोई भी course related information चाहिए, तो basic to advance, या तो आप शांदार शांदार strategies को सीखना जाते हैं, तो जरूर से आप उसको सीखते हुए दि स्क्रीन पर, आप इस पर basic to advance course लिख के भेज़ दीजे, या course detail, या strategy detail, तो आपको शांदार-शांदार हमारी कुछ-कुछ strategies present है, जो हमारे YouTube चैनल के आपके description में, link में मिलती हुए दिख जाएंगे, PGS strategy, first link in the description, and levels कैसे बनाते हो, उसकी शांदार-शांदार strategies, आपका second link in the description आप उससे जाके purchase भी कर सकते हो, या तो इस WhatsApp नंबर के उपर details पूछ लीजेगा, वहाँ पर सारी चीजे आपको चीजे बताती हुई दिखे जाएगा, इसको याद रखेगा, बिल्कुल भी में साउट ना करिएगा, इसको save करके आप तुरण से WhatsApp कर सकते हैं, अब चलते है नेक्स पार्ट को देखने के गोशिच करते हैं कि Nifty के क्या उनकांसे levels हैं, उनको जल्दी से mark करते हैं अपना कल की product की preparation को end करते हुए दिखते हैं, तो Nifty में भी गई सबसे top level आपका 21,854 है, उसके बाद next level आपका 21,740 है, then उसके बाद 21,663 है, then उसके बाद 21,609, then उसके यह सारे की सारे Nifty में levels हैं, तो Friday की closing में sellers ज्यादा dominate करे थे, तो Nifty में अभी देखेंगे तो यहां पे sellers, इन सब levels पर अभी भी market में sellers present हैं, इस level पे, इस level पे, तो Nifty में अभी negativity का zone है, अगर Nifty में कल के दिन में negativity की side gap down खुलता है, तो एक mini support 21,520 के आसपास मिल सकता है, क्य मैं आपको अभी थोड़ी देर पहले show कर रहा था, अगर आप भूल गे हो तो मैं आपको फिर से दिखा देता हूं, ताकि आपको बता रहे, यह देखें, 21,500 एक support zone है, तो अगर market इसके उपर ही gap up खुलता हुआ, इसके उपर ही gap down खुलता है, तो यहां से market एक बार हलका से profit booking type का scenario बना सकता है, तो आप भी इस पे हलका फलका long side की position बना के scalping करके profits निकाल सकते हो, फिर market उपर की level पर जाके अगर rejection लेता है, तो short भी कर सकते हो, क्योंकि gap down खुल रहा है, इसका मतलब है market में sellers present है, अभी भी इसको भूलना नहीं है, और aggressive short, या तो market directly इसको तोड़ 21,435 और 21,365, 63 यह दोनों आपका होता हुआ, दिख जाएगा, इसको miss out ना करिएगा, ठीक है guys, buyers देखेंगे, तो buyers अभी यहां के present है, यहां के present है market में, so अगर market कल के दिन में gap up खुलता है, मैं तो interested नहीं हूँ, बहुत जादे long करने का, मैं clearly बता देता हूँ, मैं bank nifty मे बहुत सारे resistance दिख रहे हैं, जिसको कहते हैं, बहुत सारे resistance, अगर आप देखोगे, तो सबसे पहला resistance 21,660 का है, इसको अगर market cross करेगा, तभी थोड़ा बहुत, यही वाला मैं trade पकडने का try करूँगा, अगर market इस level को cross करता है, तो थोड़ा बहुत यहां से यहां तक का long side क क्योंकि यहां पर अभी भी 200 में average 15 ए टाम फ्रेम पर present है, तो अगर market इसको cross करता है, तो थोड़ा बहुत यहां तक का, वरना उसके लवा और कोई भी trade long side का, उतना ज़्यादा खतरनाक, उतना ज़्यादा अच्छा नहीं दिख रहा है, क्योंकि one day time frame पर भी on the words of breakdown again से है, market इसको याद रखेगा, तो मैं hope करता हूँ, आपको सारे levels, सारी analysis and everything काफी पसंद आया होंगे, make sure करेगा इस वीडियो पे, जरूर से 1000 likes complete कराइएगा, और एकदम जैश्री राम का नाम पूरा भर दीजेगा comment section में, ताकि एकदम एक अच्छी प्यारी power दिखे अपने intelligent traders की इ मिलते है गाइस कल की market में, तब तक लिए see you guys, good night, love you all, एक शानदार market को start करते वे कल दिखेंगे, बाकि कोई भी details and everything चाहिए, तो ये whatsapp number आपके उपर है, इस पर आपको और details पूछ सकते हो, okay, and account opening कर लेना guys, उसको miss out ना करना,